Viewers, I hope you all are good. Tensors के इस सीरीज़ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं Tensors से जुड़े कुछ numericals डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो अपने पिछले वीडियो में मैंने इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करा था काफ़ी कैजुअली, वहाँ पे मैंने इसे एमसीक्यू की तरह सॉल्व करा था, है ना। आज मैं इसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरह सॉल्व करूँगा। मैंने आपको वहाँ पे सिंपली बताया था कि इस टेंसर का हमें दो Tensors हैं हमारे पास, ठीक है, दोनों Tensors का प्रोडक्ट करने के बाद जो रिजल्ट हमें मिलेगा वो कितने रैंक का होगा ये हमें पता लगाना था, है ना। इन दोनों के प्रोडक्ट करने के बाद जो टेंसर है वो किस रैंक का होगा। तो मैंने आपको सिंपली बताया था कि यहाँ पे आई है, यहाँ पे भी आई है, यहाँ पे एम है, यहाँ पे एम है, ये कैंसिल हो जाएगा और जे के एल जो है, यानी कि थ्री इंडिसेस यहाँ पे बचे, दो जे के दो सुपरस्क्रिप्ट और एल एक सबस्क्रिप्ट, यानी कि ये एक रैंक थ्री का टेंसर होगा, है ना। मैंने आपको क्या बताया था, ए आई जे के एल एम और ये बी एम आई, ये आई और आई कैंसिल कर दीजिए, एम और एम कैंसिल कर दीजिए, जे के और एल तीन बचे, तो ये रैंक थ्री का टेंसर हो गया। ये मैंने आपको काफ़ी कैजुअली बताया था। आज मैं इसे सॉल्व करूंगा एज अ सब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो सबसे पहले जो हमारा पहला टेंसर है ए आई जे के एल एम, ठीक है, ए आई जे के एल एम, ये हमारा पहला टेंसर है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आई जे के जो है वो सुपर स्क्रिप्ट में है, यानी कि कॉन्ट्रा वेरिएंट कंपोनेंट्स हैं वो, और एल एम जो है वो सब स्क्रिप्ट में है, यानी कि ये कोवेरिएंट कंपोनेंट्स हो गए, ठीक है। अब ये हमारे ट्रांस कोऑर्डिनेट transformation के पहले के कोऑर्डिनेट हैं। अब हमने अपने कोऑर्डिनेट को कर दिया ट्रांसफॉर्म, अपने कोऑर्डिनेट को कर दिया हमने रोटेट, ठीक है। अब जो रोटेशन के बाद यानी transformation के बाद हमारे पास जो कोऑर्डिनेट्स हैं, सपोज कि वो है A alpha beta gamma C D, ये है, ठीक है, A alpha beta gamma and C D, ठीक है। यहाँ पे तीन को कॉन्ट्रावेरिएंट थे और दो कोवेरिएंट कंपोनेंट्स थे, तो यहाँ पे भी हमने तीन कॉन्ट्रावेरिएंट और दो कोवेरिएंट कंपोनेंट्स लिए हैं। अब आपको ये ध्यान में रखना है कि कॉन्ट्रावेरिएंट और कोवेरिएंट कंपोनेंट्स को हम लोग कैसे के लिए हम लोग कैसे transformation इक्वेशंस लिखते थे, ये आपको दिमाग में रखना है। तो अब यहाँ पे हम लोग अगर ये हमारा, जैसे कि मैंने बताया कि ये कोऑर्डिनेट transformation के बाद का कोऑर्डिनेट है, यानी यहाँ पे ये हम लोग प्राइम लगा देते हैं। ये इस तरीके से आप प्राइम भी लगा सकते हैं या इस तरीके से आप बार भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो दोनों ही सही है, दोनों ही हमें ये बता रहा है कि ये transformation के कोऑर्डिनेट के बाद के कोऑर्डिनेट्स हैं, ठीक है। तो अब इसका अगर हम लोग transformation लिखें तो आपको याद होगा जब हम लोग कॉन्ट्रावेरिएंट कंपोनेंट्स का कोफिशिएंट्स लिखते हैं तो उसमें हम लोग प्राइम वाले पार्ट को न्यूमरेटर में रखते हैं, और जब हम लोग कोवेरिएंट कंपोनेंट्स के लिए transformation इक्वेशंस लिखते हैं तो कोफिशिएंट्स में हम लोग प्राइम वाले पार्ट को डिनोमिनेटर में रखते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ये अल्फा जो है कॉन्ट्रावेरिएंट है, तो यहाँ पे हम लोग doh x prime alpha upon doh x, अब यहाँ पे अल्फा है, अल्फा के कॉरेस्पॉन्डिंग यहाँ पे क्या है आई, यानी आई। ये बीटा भी कॉन्ट्रावेरिएंट है तो प्राइम वाले पार्ट को उसमें भी न्यूमरेटर में रखेंगे, यानी doh x prime beta upon doh x, ये J, doh x prime gamma upon doh x K, ठीक है। ऊपर वाले सारे यानी सब सुपर स्क्रिप्ट जो थे उनका काम हो गया तमाम, यानी कॉन्ट्रावेरिएंट कंपोनेंट्स हो गए। अब कोवेरिएंट कंपोनेंट्स में आते हैं सी डी। तो कोवेरिएंट कंपोनेंट्स में मैंने क्या बोला, प्राइम वाले पार्ट को हम लोग रखेंगे डिनोमिनेटर में, ठीक है। तो डो एक्स, ये सी, सी का हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डो एक्स प्राइम सी, तो सी के कोरस्पॉन्डिंग एल है तो यहाँ पे एल, और यहाँ पे doh x M upon doh x prime D, और यहाँ पे हमारे पास ultimately A I J K L M. अब देखिए यहाँ पे समेशन मैंने नहीं लिखा है, है ना, इसका मतलब है कि ये जो इक्वेशन transformation इक्वेशन इसके लिए मैंने लिखा है वो मैंने समेशन कन्वेंशन में लिखा है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे समेशन नहीं है। अब हम लोग इस पे आते हैं, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे जो m था, है ना, यहाँ पे जो m था वो यहाँ पे क्या हो गया, d हो गया, और यहाँ पे जो i था उसके कॉरेस्पॉन्डिंग हमने क्या लिए, अल्फा, ठीक है। यानी कि हम लोग यहाँ पे b, ये हमारे जो हमारा जो फिजिकल क्वांटिटी है b, ठीक है, इसका ये transformation के पहले का कोऑर्डिनेट है। अब हम लोग transformation के बाद का कोऑर्डिनेट क्या एज्यूम करेंगे, m के कॉरेस्पॉन्डिंग d यानी ये d, और i के कॉरेस्पॉन्डिंग अल्फा यानी कि अल्फा। तो ये जो हमारा है ये प्राइम यहाँ पे हो गया, यहाँ पे आप प्राइम भी दे सकते हैं, बार भी दे सकते हैं। प्राइम और बार क्या डिनोट करता है कि ये कोऑर्डिनेट transformation के बाद का कोऑर्डिनेट है, ठीक है। तो ये हमारे कोऑर्डिनेट transformation का बाद का कोऑर्डिनेट है और ये हमारे कोऑर्डिनेट transformation का पहले का कोऑर्डिनेट है। अब इन दोनों के बीच हमें transformation इक्वेशन लिखना है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसे भी हम लोग समेशन कन्वेंशन में लिख रहे हैं, इसीलिए मैं यहाँ समेशन का साइन नहीं दे रहा हूँ। वैसे अगर यहाँ पे समेशन का साइन हो तो क्या होगा, यहाँ पे समेशन का साइन होगा और क्या होगा, m कॉमा आई, जिसकी वैल्यू वन से लेकर के थ्री तक थ्री डायमेंशनल स्पेस में, फोर तक फोर डायमेंशनल स्पेस में, है ना, एन तक एन डायमेंशनल स्पेस में। तो हम लोग इसे समेशन कन्वेंशन में लिखेंगे, इसीलिए ये समेशन हटा दे रहे हैं। अब अभी मैंने क्या बताया कि जब हम लोग सुपर स्क्रिप्ट यानी कि कॉन्ट्रावेरिएंट कंपोनेंट का जब हम लोग transformation करेंगे तो कोफिशिएंट में हम लोग उसे प्राइम वाले पार्ट को न्यूमरेटर में रखेंगे, यानी कि यहाँ पे doh x prime d upon doh x m और यहाँ पे doh x I upon doh x prime alpha, ठीक है। ये कि अल्फा नीचे क्यों आ गया, क्योंकि ये कोवेरिएंट कंपोनेंट था, है ना, तो यहाँ पे प्राइम वाला पार्ट कोवेरिएंट में आ गया, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, अभी मैं यहाँ पे क्या मिस्टेक कर रहा हूँ, एक ब्लंडर मिस्टेक मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे मैंने बार एज्यूम करा है और इधर मैं सब में प्राइम लगाया जा रहा हूँ, तो कोई एक मतलब दोनों चीज से हम लोग सेम चीज को डिनोट कर सकते हैं, लेकिन अगर अब हम लोग डिनोट बार से कर रहे हैं तो हर जगह बार यूज कर, करना चाहिए, और अगर हम लोग हर जगह प्राइम यूज कर रहे हैं तो प्राइम यूज करना चाहिए, है ना। तो इन दोनों को मैं हटा के यहाँ प्राइम ही यूज़ करता हूँ, क्योंकि मुझे प्राइम ही यूज़ करने की आदत है, इसलिए बार बार ये मैं प्राइम लगाए जा रहा हूँ, ठीक है। तो बार मैं नहीं यूज़ करता हूँ। वैसे बार अगर कहीं मिले तो आप यही समझिएगा कि वो कोऑर्डिनेट transformation के बाद का कोऑर्डिनेट है, वही डिनोट करना चाह रहा है वो, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, बी एम आई, ठीक है। अब ये हमारा इक्वेशन वन हो गया और ये हमारा इक्वेशन नंबर टू हो गया। इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को कर दीजिए मल्टीप्लाई, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, A prime alpha beta gamma C D B prime D alpha is equals to, ये पूरा का पूरा प्रोडक्ट होगा, है ना। यानी कि हमारे पास क्या आएगा, doh x prime alpha upon doh x I, doh x prime beta upon doh x j, doh x prime gamma upon doh x k, doh x L upon doh x C prime, doh x M upon doh x prime D, ठीक है। और ये इसके कोफिशिएंट्स, यानी कि doh x prime D upon doh x M and doh x I upon doh x prime alpha, और फाइनली ये और ये, यानी कि A I J K L M B M I, है ना, यही है A I J K L M B I, ठीक है। अब देखिए, अगर हम लोग रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में हैं, यानी कि हम लोग Cartesian Tensors के ऊपर अगर डिस्कशन कर रहे हैं, है ना। मैंने आपको पिछले वीडियो में फंडामेंटल टेंसर के बारे में, मैट्रिक टेंसर के बारे में बताया था। तो मैंने उस वीडियो में आपको बताया था कि मैट्रिक टेंसर से पहले जितने भी Tensors पे मैं डिस्कशन कर रहा था, जिसमें मैंने रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम का यूज़ करा है, जिसमें हमारा स्पेस टाइम फ्लैट होता है, तो वहाँ पे जो फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं उन्हें हम लोग कार्टेशियन टेंसर कह सकते हैं। तो कार्टेशियन टेंसर में क्या होता है, कार्टेशियन टेंसर में जैसे कि यहाँ पे आ, ये वाला पार्ट, और ये वाला पार्ट है, ठीक है। तो कार्टेशियन टेंसर के लिए क्या होता है, doh x prime alpha upon doh x i is equals to doh x i upon is equals to doh x alpha prime upon doh x i, है ना। यानी कि जो कॉन्ट्रावेरिएंट पार्ट और जो कोवेरिएंट पार्ट होते हैं वो इक्वल होते हैं Cartesian Tensors के केस में, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्ट्रावेरिएंट ये कंपोनेंट्स थे, यहाँ पे सुपरस्क्रिप्ट्स हैं और यहाँ पे ये सब स्क्रिप्ट्स हैं, यानी ये कोवेरिएंट्स हैं, कोवेरिएंट कंपोनेंट्स हैं। तो ये दोनों इक्वल होगा, ये दोनों इक्वल होगा तो यहाँ पे डो एक्स अल्फा और ये डो एक्स प्राइम अल्फा, ये डो एक्स आई और ये डो एक्स आई कैंसिल हो गया। ठीक उसी तरीके से यहाँ पे ये डो एक्स प्राइम डी और ये डो एक्स प्राइम डी और ये डो एक्स एम और ये डो एक्स एम कैंसिल हो जाएगा। ये Cartesian Tensors के लिए ऐसा होता है कि कॉन्ट्रावेरिएंट और कोवेरिएंट्स जो होते हैं अगर इंडिसेस सेम है तो वो कैंसिल हो सकते हैं, ठीक है। अब ये जो बचे यानी कि ये बी, ये गामा के और ये L C, B J gamma K L C, है ना, इसको हम लोग उस साइड अगर ले जाएं, ठीक है, तो अब देखिए हमें अपना फाइनल आंसर मिलेगा। तो यहाँ इस साइड सिर्फ ये बचेगा, यानी कि A I J K L M B M I ये बचा, और इन सबको हम लोग उधर ले गए, उधर ले गए तो यहाँ पे क्या आया, doh x j upon doh x prime beta doh x k upon doh x prime gamma doh x c prime upon doh x l, बाकी सब कैंसिल हो गया। ये डो एक्स जे ऊपर हो गया, ये डो एक्स प्राइम बीटा नीचे, ये डो एक्स के ऊपर हो गया, ये डो एक्स प्राइम गामा नीचे, ये डो एक्स एल नीचे हो गया, ये डो एक्स सी प्राइम ऊपर, ठीक है। अब ये वाला पार्ट, तो A prime alpha beta gamma C D B prime D alpha, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल इक्वेशन हो गया, है ना। यहाँ से हमें ये पता चल रहा है कि इसको और इसको जब हम लोग प्रोडक्ट करेंगे तो ये रिजल्ट आ रहा है। अब यहाँ पे आप काउंट कीजिए कितने कोफिशिएंट्स हैं, वन टू थ्री, यानी कि रैंक थ्री, ठीक है। तो पिछले वीडियो में Numericals on Tensors के पिछले वीडियो में मैंने सिंपली इसे कट कर दिया था, तो मैंने सोचा इसका एक्सप्लेनेशन दे देना चाहिए कि ये क्यों कट हुआ, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा। तो अब हम लोग बढ़ते हैं अपने दूसरे सवाल पर, ठीक है। ये हमारा एक टेंसर है, कॉन्ट्रा सॉरी ये कोवेरिएंट टेंसर है क्योंकि यहाँ पे सबस्क्रिप्ट है, और यहाँ पे ये contravariant टेंसर है क्योंकि यहाँ पे सुपरस्क्रिप्ट है।
रैंक वन के दोनों Tensors हैं, दोनों का प्रोडक्ट करने पे हमें जो रिजल्ट मिलेगा वो किस रैंक का होगा और किस टाइप का टेंसर होगा, ये हमें पता लगाना था। तो बहुत ही सिंपली इसे मैंने पिछले वीडियो में आंसर करा था एमसीक्यू के तरह कि ये हमारा सुपर स्क्रिप्ट है यानी कोवेरिएंट कंपोनेंट है, ये हमारा कॉन्ट्रावेरिएंट कंपोनेंट है, दोनों को हम लोग प्रोडक्ट कर देंगे तो जो हमें रिजल्ट आएगा वो मिक्स्ड टेंसर होगा, क्योंकि उसमें एक कॉन्ट्रावेरिएंट कंपोनेंट भी है और कोवेरिएंट कंपोनेंट भी है। साथ ही मैंने आपको ये बताया था कि ये भी रैंक वन का है और ये भी रैंक वन का है, तो प्रोडक्ट कर देंगे तो रैंक वन प्लस रैंक वन यानी रैंक टू, ठीक है। ये सिंपली इस तरीके से मैंने बता के एमसीक्यू में जो ऑप्शन था मिक्स्ड टेंसर विथ रैंक टू उस पर टिक मार दिया था। आज मैं इसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरह ट्रीट करते हुए पूरा सॉल्व करूंगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है कि A mu is a covariant tensor of rank 1 and B nu is a contravariant tensor of rank 1. So what will what kind of tensor we will get from the product of these two tensors and what is the rank of that tensor? Okay, तो A mu, तो समझ सपोज कर लेते हैं A अल्फा प्राइम, ठीक है, ये transformation कोऑर्डिनेट transformation के बाद का कोऑर्डिनेट हम लोग इसको ऑब्जर्व किए, ए म्यू, ए जो हमारा फिजिकल क्वांटिटी है उसे हम लोग ऑब्जर्व किए और फिर अपने कोऑर्डिनेट को ट्रांसफॉर्म कर दिए, और कोऑर्डिनेट ट्रांसफॉर्म करने के बाद हम लोग ए प्राइम अल्फा को ऑब्जर्व किए। अब हम लोग ए म्यू और ए प्राइम अल्फा के बीच transformation इक्वेशन लिख रहे हैं। तो ये बात मैं बहुत बार बता चुका हूं, फिर से बता रहा हूं कि जब कोवेरिएंट कंपोनेंट्स का हम लोग transformation करते हैं तो प्राइम वाले पार्ट को डिनोमिनेटर में रखते हैं, और जब कॉन्ट्रावेरिएंट कंपोनेंट्स का हम लोग transformation इक्वेशन लिखते हैं तो प्राइम वाले पार्ट को न्यूमरेटर में रखते हैं। तो यहां पे A prime alpha equals to doh x mu upon doh x prime alpha A mu, ये होगा, और B nu is equals to doh sorry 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 B beta prime equals to doh x. अब ये कॉन्ट्रा वेरिएंट है, सब स्क्रिप्ट सुपर स्क्रिप्ट है, ये सब स्क्रिप्ट नहीं है, सुपर स्क्रिप्ट है ये, यानी कॉन्ट्रा वेरिएंट कंपोनेंट है, यानी कि ये न्यूमरेटर में रहेगा प्राइम वाला पार्ट इसमें, यानी doh x prime beta upon doh x beta के कॉरेस्पॉन्डिंग क्या है, न्यू न्यू, ठीक है। जैसे ये transformation के बाद का कोऑर्डिनेट था और ये पहले का, वैसे ही बी न्यू के लिए बी न्यू अगर हमारे transformation का पहले का कोऑर्डिनेट था, तो बी प्राइम बीटा जो है वो हमारा transformation के बाद का कोऑर्डिनेट है। तो इसके और इसके बीच हम लोग लिख रहे हैं, यानी बी न्यू, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पे समेशन नहीं है, यहाँ पे भी समेशन नहीं है। वैसे अगर यहाँ पे हम लोग समेशन लिखे तो हमें क्या लिखना होगा, म्यू इक्वल्स टू 1 से 3 फॉर 3 डायमेंशन, 1 से 4 फॉर 4 डायमेंशन, 1 से एन फॉर एन डायमेंशन। और यहाँ पे भी अगर हम लोग समेशन कन्वेंशन लिखें तो ये न्यू इक्वल्स टू 1 से 3 फॉर 3 डायमेंशन, 1 से 4 फॉर 4 डायमेंशन, 1 से n for n dimensional space, ठीक है। अब ये इक्वेशन 1, ये इक्वेशन 2, ठीक है। अब इन दोनों का प्रोडक्ट कर दो, प्रोडक्ट कर दो तो A prime alpha B prime beta is equals to summation convention में लिख देते हैं अब, ठीक है। तो समेशन कन्वेंशन मतलब ये समेशन गायब, समेशन कन्वेंशन मतलब ये समेशन गायब, है ना। तो क्या होगा, doh x mu upon doh x prime alpha doh x prime beta upon doh x nu A mu B nu, है ना, ये होगा। तो ए म्यू और बी न्यू हमें निकालना था, तो ए इन दोनों को उस साइड भेज देते हैं। तो ए म्यू और बी न्यू जो हमारा निकलेगा वो क्या निकलेगा, doh x alpha prime upon doh x mu doh x nu upon doh x prime beta, और साथ में A alpha prime B prime beta, है ना। तो ये कितना इक्वेशन हो गया, इक्वेशन नंबर 3। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक दो, है ना, दो हो गए हमारे पास कोफिशिएंट्स, यानी कि रैंक कितना हो गया, रैंक हो गया 2, ठीक है। और अभी, अभी भी अगर आप मुझे पूछोगे कि ये किस टाइप का है, तो सिंपली वही आंसर होगा जो पिछले वीडियो में था कि यहाँ पे अब एक कंपोनेंट कॉन्ट्रा सॉरी कोवेरिएंट है और एक कंपोनेंट contravariant है, तो ये पूरा रिजल्ट जो होगा वो मिक्स्ड होगा, मिक्स्ड टेंसर होगा, यानी रैंक 2 मिक्स्ड टेंसर, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मुझे mail कर सकते हैं, मेरी mail आईडी डिस्क्रिप्शन में है। At last with the message of universal brotherhood, love and peace, thanks for watching this video.